दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT भर्ती को लेकर। TGT PGT भर्ती को लेकर जारी नोटिस के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए एग्जाम डेट को लेकर, नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में एक बड़ी अपडेट को लेकर, जहां पे टीईटी इसके अलावा डीएलएड को खत्म कर दिया गया है। अब नई शिक्षक भर्ती किस प्रकार देखने के लिए मिलेगी इसको लेकर हम बात करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे जो बेरोजगार अभ्यर्थी हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा। डिटेल में जानकारी दी जाएगी तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर शिक्षक बनने के लिए दो योग्यताएं देखने के लिए मिलती हैं आमतौर पर, पहली बीएड और दूसरी बीटीसी। अब इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला होगा ही कि बीएड बनाम बीटीसी को लेकर क्या होगा, लेकिन उससे पहले कई अलग-अलग प्रकार के बदलाव देखने के लिए मिल रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं जो बेरोजगार छात्र हैं उनको बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा। उसकी वजह क्या है वो मैं आप सभी को बता दूं। आमतौर पर आप सभी ने देखा होगा कि सरकारों के माध्यम से शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन नहीं निकाले जाते हैं, बल्कि उनके माध्यम से बीएड करवाया जाता है, फिर साथ में उनके माध्यम से डीएलएड करवाया जाता है, फिर उसके बाद में कहीं ना कहीं टीईटी भी करवा दिया जाता है। लेकिन जब बात आती है शिक्षक भर्ती को लेकर तो सरकार चाहे कोई भी हो उनके माध्यम से इनको लेकर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। लेकिन अगर बात की जाए इसी बीच शिक्षक भर्तियों के बारे में, जिस अभ्यर्थी के माध्यम से लाखों की संख्या में पैसे लगाकर डीएलएड और बीटीसी किया गया होगा या फिर बीएड किया गया होगा या फिर टीईटी पास किया होगा, वो कभी ना कभी तो सड़कों पर उतरकर धरना प्रदर्शन करेंगे, फिर वो शिक्षक भर्ती की मांग करते हैं। लेकिन सरकार अपने फायदे के लिए बीएड, बीटीसी और टीईटी कराती रहती है। हाल ही में बिहार सरकार के माध्यम से एक बेहतरीन फैसला लिया गया था और वो फैसला ये था कि वहाँ के टीईटी को बंद कर दिया गया था। टीईटी को बंद करने से क्या हुआ कि वहाँ के जो बिहार के टीईटी पास अभ्यर्थी हैं सिर्फ उन्हीं को शिक्षक भर्ती में बैठने का मौका मिला, बाकी के जो टीईटी अभ्यर्थी दोबारा से पास होते हैं उनको मौका बैठने का नहीं मिला। हालांकि उनके पास मौका था कि वो सीटेट के अंदर बैठकर बिहार के अंदर आने वाली शिक्षक भर्तियों में बैठें। ऐसा ही एक फैसला देखने के लिए मिला था हरियाणा सरकार के माध्यम से, जिन्होंने वहां पे सीटेट को बंद कर दिया था। उनका कहना यह था कि अगर आपको शिक्षक बनना है तो सिर्फ हरियाणा टीईटी पास करें, ना कि वहां पे सीटेट को पास करें। तो अलग-अलग प्रकार के फैसले आने लगे। अब उसी को लेकर एक और नया फैसला देखने के लिए मिला है और ये फैसला काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन साबित होगा मेरे हिसाब से। क्यों? उसकी वजह यह है कि अगर नई शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन जारी नहीं हो रहे हैं तो बार-बार सरकार बीएड और बीटीसी या फिर टीईटी करवा के कहीं ना कहीं छात्रों के साथ धोखा ही कर रही है। इसको लेकर दो आदेश देखने के लिए मिलते हैं, एक आदेश अंग्रेजी में, दूसरा हिंदी में। दोनों का मतलब समान ही मैं आप सभी को बता देता हूँ।
असल में मामला ये है कि हरियाणा सरकार के माध्यम से फैसला लिया गया है कि भाई आने वाले कुछ समय के लिए जो डीएलएड है उसको बंद कर दिया जाए। लिखा हुआ है the state government has decided to continue the DElEd course. मतलब यह है कि राज्य सरकार के माध्यम से फैसला लिया गया है कि थोड़े दिनों के लिए डीएलएड कोर्स को बंद कर दिया जाए। मैं आपको हिंदी वर्जन में भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। 24 नवंबर 2022 को आदेश जारी करते हुए जानकारी दी जाती है कि शैक्षणिक सत्र 2023 और 25 से अगर बात की जाए, प्राइवेट व स्व वित्त पोषी जो भी संस्थाएं हैं उनके माध्यम से डीएलएड कोर्स को बंद करने के बारे में उपरोक्त विषय में जानकारी आप सभी के सामने लिखी हुई है। ऊपर आप सभी को इसके बारे में नोटिफिकेशन भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो हरियाणा के अंदर वर्तमान में जो डीएलएड करवाया जाता है थोड़े दिनों के लिए बंद कर दिया गया है। इन्होंने हाल ही में सीटेट को भी बंद कर दिया है, बिहार के अंदर टीईटी को भी बंद कर दिया है। और इन सबको बंद करने का सिर्फ एक ही मोटिव है और वो मोटिव ये है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती वहाँ पे जो देखने के लिए मिले, पहले उनको बैठने का मौका मिले जो पहले से बीएड या फिर डीएलएड करके बैठे हुए हैं या फिर टीईटी करके बैठे हुए हैं। बार बार नए बेरोजगार अभ्यर्थी बड़े खड़े खड़े करने से कहीं ना कहीं सरकार के सामने और भी ज़्यादा दिक्कतें आ रही थी। तो सरकार ने बेरोजगार छात्रों के हित में फैसला लेते हुए ये फैसला लिया है कि थोड़े दिनों के लिए डीएलएड कोर्स को डिसकंटिन्यू कर दिया जाए, मतलब कि बंद कर दिया जाए। बाद में जब आवश्यकता पड़ेगी तो वो करवाते रहेंगे। और ये फैसला सही भी है, इससे जो बेरोजगार अभ्यर्थी होगा किसी दूसरी भर्ती की प्रिपरेशन तो करेगा, क्योंकि डीएलएड बीएड करने के बाद में सिर्फ वो शिक्षक भर्ती का इंतजार करता रहता है और वो आती नहीं है। फिलहाल इसके बारे में आपकी राय क्या है कमेंट करके अवश्य बताएं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है टीजीटी और पीजीटी को लेकर। चयन बोर्ड के माध्यम से अभी-अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस जारी की गई, जिसको अगर आप चाहें तो खुद से भी देख सकते हैं। करना क्या होगा, आप सभी को गूगल में जाना होगा, वहां पे आप सर्च करेंगे U P E S S B dot O R G. जैसे ही आप उस पर जाते हैं तो उसके बाद आप सभी को यहाँ से एक नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगा। लिखा हुआ है compliance of order honourable high court special appeal ये। इसके अलावा नीचे 25/11/2022 लिखा है, लेकिन नोटिस आज की ही तारीख में जारी किया गया है। जब आप इसको लेकर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन होगी, जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा 25/11/2022 को एक नोटिफिकेशन जारी करते हुए जानकारी दी जाती है, जिसको लेकर कार्यालय ग्राफ आपको देखने के लिए मिलेगा। विशेष अपील इक्यासी दो हज़ार उन्नीस सुशील राय बनाम उत्तर प्रदेश राज्य अन्य में पारित आदेश को ध्यान में रखते हुए 19/10/2022 के अनुपालन में जिला विद्यालय निरीक्षक उन्नाव के पत्र नौ ग्यारह दो हज़ार 22 के द्वारा रमा शंकर, जो कि यहाँ पर उनका नाम लिखा हुआ है। साथ ही अगर बात की जाए तो ये किस भर्ती संबंधित हैं, ये टीजीटी शारीरिक शिक्षा से संबंधित हैं और सामान्य श्रेणी से आते हैं। रिक्ति उपलब्ध कराए जाने को लेकर जो विज्ञापन निकाला गया था 2009 के अंदर टीजीटी शारीरिक जो शारीरिक शिक्षा का विज्ञापन था, उसी के संबंध में इनका जो पैनल है वो आवंटन किया गया है, जिसके बारे में डाटा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा संस्था का नाम, साथ ही इनकी जो श्रेणी है वो भी देखने के लिए मिलेगी। अब जो भी संबंधित अभ्यर्थी जाकर ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर सकते हैं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश की एक और भर्ती को लेकर एग्जाम डेट की यहाँ से जो घोषणा है वो कर दी गई है और ये एग्जाम आप सभी को 10, 11 इसके अलावा 17 और 18 को देखने के लिए मिलेंगे, जिसके बारे में रा-, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी के माध्यम से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करते हुए जानकारी दे दी गई है। लिखा हुआ है 26 नवंबर 2022 नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको जानकारी मिलेगी। नीचे आप सभी के पास देखने के लिए मिलेगा कि ड्राइवर ग्रेड 4, इसके अलावा स्टेनोग्राफर, इसके अलावा ग्रुप डी और ग्रुप सी की पोस्ट की जो परीक्षाएं होंगी वो यहाँ पे 10/12/2022 से लेकर 18/12/2020 के बीच में आयोजित की जाएंगी। एग्जाम की अगर बात की जाए समय के बारे में तो वो 3 बजे से लेकर 4:30 के बीच में निर्धारित किया गया है। तो जो भी संबंधित अभ्यर्थी हैं, हाई कोर्ट की ग्रुप सी और ग्रुप डी की हाल ही में वैकेंसी निकाली गई थी, उन्हीं के लिए यहाँ पे एग्जाम डेट घोषित कर दी गई है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती को लेकर। पिछले कई दिनों से अभ्यर्थी एडेड जूनियर को लेकर पूछ रहे हैं कि सर शासन को यहाँ से फाइल भेजी गई थी, लेकिन फाइल भेजे जाने के बाद में आगे का क्या प्रोसेस देखने के लिए मिला। तो एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में जो अधिकारियों की तरफ से जानकारी मिली है ताज़ा, उनके अनुसार यही है कि रिक्त पदों को लेकर जो मामला था वो क्लियर कर दिया गया था लगभग। इसके अलावा जो भी यहाँ से संबंधित फाइल थी वो शासन को भेजी गई है। शासन की तरफ से इसको लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं जो चीज़ें वो समझी जा रही हैं और उसके बाद में इसको लेकर वो आदेश जारी करेंगे। ऐसे में अधिकारियों से पूछा गया कि इसमें कितना समय लग सकता है, तो उन्होंने जानकारी दी है कि एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के लिए अगर बात की जाए तो दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक इस भर्ती को पूरा करने का टारगेट बनाया गया है। लेकिन अभी मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि इन्होंने नवंबर भी कहा था, बाद में कहीं ना कहीं नवंबर के बाद अभी दिसंबर की बात कर रहे हैं, लेकिन एक उम्मीद रखी जा सकती है क्योंकि भर्ती इनको ही पूरी करनी है। फिलहाल अधिकारियों की माने तो उनका कहना यह है कि शासन स्तर पर इसको लेकर विचार किया जा रहा है और उनका भी टारगेट ये है कि इसी मतलब कि इसी साल दिसंबर के लास्ट तक इस भर्ती को पूरा कर दिया जाए। बेहतर होगा कि 2023 की स्टार्टिंग के अंदर ये भर्ती देखने के लिए ना मिले। तो फिलहाल अधिकारियों की तरफ से जानकारी मिली है वो यही है कि शासन स्तर पर इसको लेकर विचार जारी है, अभी उनके माध्यम से अनुमति नहीं मिली है फाइल को। जैसी अनुमति मिलती है फिर यहाँ से शासन आदेश जारी हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।